Welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में सिनोनिम्स और एंटोनिम्स से पूछे जाने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स हमारे होते हैं वो सारे वर्ड्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसमें जो है हम एक वर्ड्स लेंगे और उस वर्ड से जितने इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे, एंटोनिम्स बनेंगे, उन सब के बारे में जो है चर्चा करेंगे। और अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगा करे तो आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे सब्सक्राइब जरूर किया करिए। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा वर्ड क्या है? एग्रेसिव। एग्रेसिव का मतलब होता है लड़ाका, आक्रामक, उग्र, यानी जो हमेशा क्या करे, लड़ाई करना चाहता हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं? एग्रेसिव कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक क्या है? एडजेक्टिव जो है होता है। इसका इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स होता है हॉस्टाइल होता है, बेलिकोज होता है, बेलिग्रेंट होता है, हॉकिस होता है, वायलेंट होता है, ट्रुकलेंट होता है, पगनेसियस होता है, क्वारलसम होता है। ये सब जो है इसके जो इम्पोर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम्स जो है बनते हैं। इसका एंटोनिम्स हमारा हो जाएगा पीसेबल हो जाएगा, पीसफुल हो जाएगा, काम हो जाएगा, फ्रेंडली हो जाएगा। यानी कि जो क्या हो, शांत हो और मित्रवत हो, उस उसको इसका क्या बनेगा, एंटोनिम्स जो है बनेगा। नेक्स्ट हमारा क्या है? एसिडुअस। एसिडुअस का मतलब होता है परिश्रमी या मेहनती होता है। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह क्या है, एक जो है एडजेक्टिव होता है। इसका इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स होता है डिलिजेंट, सेडुलस, पेन्सटेकिंग और हमारा इंडस्ट्रियस, लेबोरियस, हार्ड वर्किंग। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम्स होते हैं। ये सारे जो सिनोनिम्स हैं मोस्ट रिपोर्टेड जो है सिनोनिम्स हैं, अक्सर जो है आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं जो है पूछे जाते हैं। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, जो परिश्रमी ना हो यानी जो लेजी होगा उस ये सब इसके क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। तो हमारा स्लगिश हो जाएगा, इंडोलेंट हो जाएगा, सूथफुल हो जाएगा और हमारा इनर्ट हो जाएगा, आइडल हो जाएगा, लेजी हो जाएगा, स्लो हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा, हमारा पैसिव हो जाएगा और स्यूपाइन हो जाएगा, डॉर्मेंट हो जाएगा, लेथार्जिक हो जाएगा, लिस्टलेस होगा और हमारा क्या हो जाएगा, लैंग्विड होगा और हमारा क्या हो जाएगा, टॉर्पिड हो जाएगा, डल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। हम लोग जो है आज सारे क्या करते हैं, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को कंप्लीट कर लेते हैं और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो है इससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उन सारे क्वेश्चंस के बारे में भी जो है हम लोग डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट हमारा है एक्मी। एक्मी का मतलब होता है पराकाष्ठा, शिखर या चोटी, यानी कि जो एकदम शिखर पे हो, चोटी पे हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्मी जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक नाउन है। इसका सिनोनिम्स जो है जेनिथ हो जाएगा, पीक हो जाएगा, समिट हो जाएगा, पिनाइकल हो जाएगा, टॉप हो जाएगा, एपेक्स हो जाएगा, अपोगी हो जाएगा।
और हमारा कल्मिनेशन हो जाएगा, क्राउन हो जाएगा, क्लाइमेक्स हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम्स जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा नादिर हो जाएगा, बॉटम हो जाएगा, बेस हो जाएगा। नादिर का मतलब होता है सबसे निचला स्तर, यानी जो सबसे निचला स्तर होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, नादिर कहते हैं। और यह जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है तो हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एक्यूज। एक्यूज का मतलब होता है किसी के ऊपर क्या करना, दोष ठहराना या फिर किसी को दोष लगाना। तो इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक वर्ब है। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हमारा ब्लेम हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा, इंडिक्ट हो जाएगा, इम्पीच हो जाएगा और हमारा अरेन होता है, क्रिमिनेट होता है। क्राइम से बना है हमारा क्रिमिनेट, यानी किसी पे क्या करना, दोष ठहराना या दोषी लगाना। कि हम लोग Antonyms की बात करें तो हमारा डिफेंड हो जाएगा, सेव हो जाएगा, एब्सॉल्व हो जाएगा, एक्सोनरेट हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा, एक्विट हो जाएगा और हमारा क्या होगा, विंडिकेट हो जाएगा, पार्डन हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, Antonyms जो है बनेंगे। इसका मतलब क्या होगा, किसी को क्षमा कर देना या फिर जो है किसी को माफ़ कर देना। नेक्स्ट हमारा क्या है, एब्डिकेट। एब्डिकेट का मतलब होता है गद्दी छोड़ देना। देखिए ये एब्डिकेट है, इसका मतलब ये होता है क्या करना, गद्दी को जो है छोड़ देना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हमारा रिनाउंस हो जाएगा। रिनाउंस जो है बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। गिव अप हो जाएगा, फॉरसेक हो जाएगा, रिलिंक्विश। रिलिंक्विश भी हमारा जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। और नेक्स्ट हमारा है स्टैंड डाउन, रिजाइन, एब्जोर और हमारा शीड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। हमारा होता है फॉरगो भी होता है, फॉरगो भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अबेंडन, अबेंडन तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये भी हम लोग को ध्यान में रखना है। डिजाउन, डिजाउन भी हमारा जो है इंपॉर्टेंट वर्ड है। और हमारा क्या है रिप्यूडिएट, रिप्यूडिएट भी हमारा क्या है इंपॉर्टेंट है। और हमारा डिसकंटिन्यू हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके Antonyms की बात करें तो रिटेन हो जाएगा, मेंटेन हो जाएगा, कंटिन्यू हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होंगे, Antonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, एडमेंट। एडमेंट का मतलब होता है अटल, दृढ़, अड़ियल, यानी जो क्या हो, जिद्दी हो, किसी चीज़ पे क्या हो, हठी हो, अटल हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एडमेंट जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक क्या है, एडजेक्टिव है। और इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, obdurate. Obdurate is the most important word. ये जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में जो है पूछा जाता है। अनयील्डिंग हो जाएगा, फर्म हो जाएगा। देखिए एक इसका ईडियम होता है अ फर्म पर्सन, इसका मतलब होता है एक दृढ़ निश्चय वाला व्यक्ति, तो ये इसी, ये भी हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। और हमारा ऑब्स्टिनेट हो जाएगा, स्टबर्न हो जाएगा, और हमारा क्या हो जाएगा, इनफ्लेक्सिबल हो जाएगा, और हमारा अनबेंडिंग हो जाएगा, इमूवेबल हो जाएगा। और हमारा एक वर्ड आता है हेड स्ट्रॉन्ग। हेड स्ट्रॉन्ग भी इसका क्या बनेगा, सिनोनिम जो है बनेगा। देखिए एक वर्ड होता है स्ट्रीट फास्ट। स्ट्रीट फास्ट का फास्ट का भी मतलब क्या होता है, अटल, अड़ियल, जिद्दी होता है। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो ओबीडिएंट हो जाएगा। ओबीडिएंट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम लोग को ध्यान में रखना है। यील्डिंग हो जाएगा, लेनिएंट हो जाएगा, फ्लेक्सिबल हो जाएगा, डोसाइल हो जाएगा, प्लिएंट हो जाएगा, प्लीएबल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, अबेट। अबेट का मतलब होता है कम होना या फिर जो है कम करना। किसी चीज़ का क्या होना, कम होना या कम करना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, अबेट जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक क्या है, वर्ब है। इसका सिनोनिम्स होता है रिड्यूस होता है, लेसन होता है, डिमिनिश होता है, डिक्रीज होता है, सबसाइड होता है और हमारा ड्विंडल होता है, वेन होता है, एब होता है। और हमारे कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे हमारा मिटिगेट हो गया। मिटिगेट का भी मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को कम करना, अले हो जाएगा, अस्वैज हो जाएगा। ये सब भी जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम जो है बनते हैं। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा मैग्नीफाई हो जाएगा, यानी किसी चीज़ को क्या करना, बढ़ा देना या फिर ज़्यादा कर देना। एम्पलीफाई हो जाएगा और हमारा एगमेंट हो जाएगा, इनहेंस हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, इनलार्ज हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, ओडेसियस। ओडेसियस का मतलब होता है निर्भीक या जो है साहसी। जो निर्भीक होता है, निडर होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ओडेसियस जो है कहते हैं। तो इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव है और इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा, डेयरिंग हो जाएगा, ब्रेव हो जाएगा, फियरलेस हो जाएगा, इंट्रेपिड। इंट्रेपिड ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम लोग को ध्यान में रखना है, ये अक्सर एग्जाम में जो है आता है। और हमारा करेजियस हो जाएगा, वैलिएंट हो जाएगा और हमारा प्लकी हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसका अपोजिट क्या होगा, यानी कि जो बहुत ही डरपोक होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, इसका जो है अपोजिट बनेगा। तो हमारा टिमिड हो जाएगा, पोलाइट हो जाएगा, फियरफुल हो जाएगा। इसके लिए जो एक इंपॉर्टेंट ईडियम्स आता है चिकन हार्टेड। चिकन हार्टेड का भी मतलब क्या होता है, बहुत ही जो डरपोक होता है, बहुत ही जल्दी डर जाता है, उसको हम लोग कहते हैं चिकन हार्टेड कहते हैं। और हमारा कोवर्डली हो जाएगा। कोवर्डली भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, अक्सर एग्जाम में जो है आता रहता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, अस्वैज। अस्वैज का मतलब होता है शांत करना या जो है कम करना, यानी किसी को शांत कर देना, कम कर देना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, अस्वैज जो है कहते हैं।
इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक क्या है, वर्ब है। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो ये एक पहला हमारा होता है मिटिगेट। मिटिगेट का मतलब होता है मतलब कि किसी चीज़ को कम करो और जो है वो अच्छा लगे, यानी कि किसी के पेन को क्या करना, कम करना। अगर आप किसी के पेन को कम करेंगे तो उसको क्या होगा, वहाँ पे अच्छा लगेगा, तो उसके लिए जो है मिटिगेट का यूज़ होता है। तो ये बहुत ही जो है इंपॉर्टेंट है। और हमारा अपीस हो जाएगा, काम हो जाएगा, पैसिफाई हो जाएगा, लेसन हो जाएगा, डिमिनिश हो जाएगा और हमारा सूथ होगा। हमारा जो है अबेट हो जाएगा, अले हो जाएगा, क्वाइल हो जाएगा, सेटिस्फाई हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम्स बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो क्या हो जाएगा, किसी चीज़ को जो है एग्रावेट कर देना, यानी किसी चीज़ को क्या करना, उकसा देना, ये सब जो है इसके क्या बनेगा, एंटोनिम जो है बनेगा। तो हमारा एग्रावेट हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, मैग्नीफाई हो जाएगा, इंटेंसिफाई हो जाएगा, प्रोवोक यानी किसी चीज़ को क्या करना, उकसा देना। और हमारा वैक्स हो जाएगा, वैक्स भी होता है किसी चीज़ को क्या करना, उकसा देना, यानी किसी चीज़ को बढ़ा देना। और हमारा जो है एनॉय भी हो जाएगा, इरिटेट भी हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अटोन। अटोन का मतलब होता है प्रायश्चित करना या फिर जो है पछताना। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को क्या करना, प्रायश्चित करना या फिर जो है पछताना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक वर्ब होता है। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, एक्सपपिएट हो जाता है और हमारा रिपेंट हो जाएगा, रिग्रेट हो जाएगा, फील रोमोर्स हो जाएगा और हमारा बी सॉरी हो जाएगा और हमारा क्या होगा, do penance हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। के एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, ऑफेंड हो जाएगा, सीन हो जाएगा, ट्रिपास हो जाएगा, यानी क्या प्रायश्चित न करना, यानी कि किसी चीज़ का क्या है, प्रायश्चित न करना। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसके इंपॉर्टेंट जो है एंटोनिम जो है बन जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, अपोक्रिफल। एपोक्रिफल का मतलब होता है नकली या अप्रमाणिक, या हम लोग क्या कह सकते हैं, झूठा जो है कह सकते हैं। ये जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, अक्सर एग्जाम में जो है पूछता रहता है, तो हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। और इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव होता है और इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, काउंटरफीट हो जाएगा और हमारा डुप्लीकेट हो जाएगा। काउंटरफीट तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में जो है आता रहता है। और हमारा स्प्यूरियस हो जाएगा। स्प्यूरियस का मतलब भी क्या होता है, नकली होता है, झूठा होता है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और हमारा फॉल्स हो जाएगा, अनट्रू हो जाएगा, फेक हो जाएगा, इमिटेटेड, इमिटेटेड ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी हम लोग को ध्यान में रखना है। हमारा सेम भी हो जाएगा, आर्टिफिशियल हो जाएगा, ये सब इसके क्या बनेंगे जो है सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें, यानी कि एंटोनिम्स क्या होगा, जो रियल होगा, ओरिजिनल होगा, वो इसके क्या होंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे। तो हमारा ओरिजिनल हो जाएगा, रियल हो जाएगा, जेन्युइन हो जाएगा और हमारा नेचुरल हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ये सब जो है इसके क्या बनेंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे।
नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, डेकोरेट। डेकोरेट का मतलब होता है किसी चीज़ को सजाना, सुशोभित करना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, डेकोरेट कहते हैं। आप लोग तो जानते हैं डेकोरेशन, हम लोग कहते हैं डेकोरेशन बहुत ही अच्छा है, यानी कि सजाना, बहुत ही जो है सुशोभित करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक वर्ब होता है। इसका एंटोनिम इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स होता है एडॉर्न होता है, ऑर्नामेंट होता है, एम्बलिश होता है और हमारा डेक होता है, ब्यूटीफाई होता है, गार्निश होता है, वर्निश होता है। ये दोनों वर्ड जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। हमारा फर्निश भी हो जाएगा और हमारा बेडेक हो जाएगा, प्रीटिफाई हो जाएगा, ये सब जो है सिनोनिम्स है। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, स्पॉइल हो जाएगा, मर हो जाएगा और हमारा डिस्ट्रॉय हो जाएगा, किसी चीज़ को क्या करना, इरेज कर देना, और हमारा डिफेस हो जाएगा, र्यून हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा, डिटरिएट हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, ऑब्लिटरेट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, एब्सकंड। एब्सकंड का मतलब होता है फरार हो जाना, यानी चंपत हो जाना, यानी क्या करना, भाग जाना हम लोग जो है कह सकते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह जो है एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है रन अवे हो जाएगा, एस्केप हो जाएगा, डिकैम्प हो जाएगा, फ्ली हो जाएगा, मेक ऑफ हो जाएगा। और इसके लिए जो है ये ईडियम्स इंपॉर्टेंट आते हैं, टेक टू हिल्स और हमारा बीट अ हैस्टी रिट्रीट और हमारा क्या हो जाएगा, show a clean pair of heels. ये सब इसके इंपॉर्टेंट क्या है, ईडियम्स बनते हैं, तो ये भी हम लोग को ध्यान में रखना है। एक ईडियम आता है टेक फ्लाइट, इसका भी मतलब क्या होता है, भाग जाना। और हमारा ये एक आता है make a break for it, इसका भी मतलब क्या होता है, भाग जाना। और नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट हमारा है cut and run. Cut and run का भी मतलब क्या होता है, भाग जाना। बोल्ट भी हम लोग कह सकते हैं, इसका मतलब क्या होता है, भाग जाना। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा शो हो जाएगा, अपीयर हो जाएगा, इमर्ज हो जाएगा, बिकम हो जाएगा, विजिबल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, ट्रैंक्विल। ट्रैंक्विल का मतलब होता है शांत करना, यानी किसी चीज़ को क्या करना, शांत कर देना, उसको लोग कहते हैं ट्रैंक्विल कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह हमारा एक जो है एडजेक्टिव होता है। इसका इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स क्या क्या होगा, हमारा सीरीन हो जाएगा, काम हो जाएगा, क्वाइट हो जाएगा, स्टिल हो जाएगा, प्लेसिड हो जाएगा, अनरफल्ड हो जाएगा। अनरफल्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा पीसफुल हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा हल्क्यून हो जाएगा, कंपोज हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम्स जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा एजिटेटेड हो जाएगा, क्लैमरस हो जाएगा, वायलेंट हो जाएगा, नॉइजी हो जाएगा और हमारा हो जाएगा अप्रोरियस हो जाएगा और हमारा टर्बुलेंट हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, टर्मलेटुअस हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, जो है एंटोनिम जो है बनेंगे।
नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, बुकोलिक। बुकोलिक का मतलब होता है ग्रामीण या देहाती। जो ग्रामीण होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्लूकोलिक जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव होता है। और इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम जो है क्या होते हैं, रस्टिक होता है, रूरल हो जाएगा और हमारा पोस्ट रूरल हो जाएगा, कंट्री हो जाएगा, कंट्री साइड हो जाएगा, अर्केडियन हो जाएगा, सिल्वान हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, अर्बन हो जाएगा, टाउन हो जाएगा, सिटी हो जाएगा और हमारा म्यूनिसिपल हो जाएगा, मेट्रोपॉलिटन। मेट्रोपॉलिटन बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, हम लोग को ध्यान रखना है। इसका मतलब होता है महानगर, तो इसका भी मतलब क्या हो जाएगा, ये इसका जो है एंटोनिम जो है बनेगा। और हमारा बिल्डअप, बिल्डअप भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी हम लोग को ध्यान रखना है। और हमारा सुबर्बन हो जाएगा, ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे। सब अर्बन हो जाएगा, सब अर्बन का भी मतलब क्या होता है, जो शहर में रहता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सब अर्बन जो है कहते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, जाइगेंटिक। जाइगेंटिक का मतलब होता है विशाल, बहुत ही बड़ा, यानी जो बहुत ही इमेंस साइज में हो, बहुत ही जो है टाइटैनिक साइज में हो, मैसिव हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, जाइगेंटिक जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव है। इसका इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, जितना आप इसको इंपॉर्टेंट कहें उतना ही जो है कम होगा, बहुत ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो आप लोग को जो है इसको तो एकदम तैयार करके जाना है। तो हमारा इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, एनॉर्मस हो जाएगा, ह्यूज हो जाएगा, वास्ट हो जाएगा, एलिफेंटाइन हो जाएगा और हमारा बम्पर हो जाएगा, गाइएंट हो जाएगा, मैसिव हो जाएगा, हमारा क्लोजल हो जाएगा, मैमथ हो जाएगा, इमेंस हो जाएगा, माउंटेनियस हो जाएगा, क्लोजस हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, टाइटैनिक हो जाएगा, टावरिंग हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। जितने भी हमने जो है सिनोनिम्स बताया इसको आप लोग जो है हर जगह लिखते चलिएगा ताकि आप लोग को जो है चीज़ें अच्छे से क्या होती रहे, याद हो जाएंगी। इसके इंटरव्यूज की बात करें तो हमारा टीनी हो जाएगा, लिटिल हो जाएगा, ड्वार्फिस, ड्वार्फिस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा स्मॉल हो जाएगा और हमारा क्या डिमिनिटिव हो जाएगा, डिमिनिटिव भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। और हमारा लिलीपुटियन हो जाएगा और हमारा पिग्मी हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड है असॉल्ट। असॉल्ट का मतलब होता है आक्रमण, हमला, चढ़ाई। आप लोग तो सुनो ही होंगे कि अरे असॉल्ट हो गया, यानी कि असॉल्ट हो गया मतलब कि आक्रमण हो गया, कोई हमला हो गया, तो ये तो सुने ही होंगे। तो इसके सिनोनिम्स की बात करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, देखिए इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा जो है एक नाउन होता है। इसका इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स क्या होता है, अटैक हो जाएगा, एग्रेशन हो जाएगा, इन्वेजन हो जाएगा, ऑनस्लॉट हो जाएगा और हमारा इनकर्जन हो जाएगा, रेड हो जाएगा, इंक्रोचमेंट हो जाएगा, ब्लिट जो हो जाएगा। जो इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे।
और इसके Antonyms की बात करें तो हमारा डिफेंस हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, कन्फ्रंटेशन हो जाएगा, प्रोटेक्शन हो जाएगा, सेफ गार्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, Antonyms जो है होते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, अबोर। अबोर का मतलब होता है घृणा करना या फिर जो है नफरत करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक वर्ब जो है होता है। इसके Synonyms क्या हो जाएगा, हमारा हेट हो जाएगा, नौशीट हो जाएगा। नौशीट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। और हमारा एबोमिनेट, एबोमिनेट तो अक्सर एग्जाम में क्या होता है, पूछता रहता है। और हमारा डेटेस्ट, डेटेस्ट का भी मतलब क्या होता है, घृणा करना। लोथ हो जाएगा, लोथ का भी मतलब क्या होता है, घृणा करना। डिसलाइक हो जाएगा, एक्सक्रेट, एक्सक्रेट भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। और हमारा डिस्पाइज हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके Antonyms की बात करें तो हमारा लव हो जाएगा, लाइक हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा, डिज़ायर हो जाएगा, इंजॉय हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, Antonyms जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एम्पल। एम्पल ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, अक्सर एग्जाम में जो है पूछता रहता है, तो आप लोग को जो है ध्यान रखना है। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक जो है एडजेक्टिव होता है। इसका Synonyms की बात करें तो हमारा एबेंडेंट हो जाएगा। एबेंडेंट बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो हम लोग को जो है नोट कर लेना है। और हमारा एडिक्वेट, एडिक्वेट भी हमारा क्या है, इंपॉर्टेंट वर्ड है। इसका मतलब क्या होता है, प्रचुर मात्रा में होना, पर्याप्त मात्रा में होना। और हमारा इनफ और हमारा प्लेंटियस, प्लेंटियस भी क्या है, एक इंपॉर्टेंट जो है वर्ड है। और हमारा प्रोफ्यूज हो जाएगा, प्लेंटीफुल हो जाएगा, सफिशिएंट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होंगे, सिनोनिम जो है होंगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट और Synonyms होते हैं। हमारा ओवरफ्लोइंग हो जाएगा, बाउंटीफुल हो जाएगा, कॉपियस। देखिए कॉपियस जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा एक्सबरेंट, एक्सबरेंट भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको भी ध्यान में रखना है और नोट कर लेना है। और इसके Antonyms की बात करें तो हमारा इनसफिशिएंट हो जाएगा, स्कार्स हो जाएगा, स्कैंटी हो जाएगा, मीगर हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होंगे, Antonyms जो है बनेंगे। हम लोग जो है कल इससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए इन सारे Antonyms और Synonyms से वो सारे क्वेश्चंस भी जो है आपको दिखाएंगे। तो देखिएगा इतने सारे एग्जाम में जो है ये सब वर्ड मोस्ट रिपीटेड है, ताकि हम आपको इसलिए इस सीरीज़ को लेकर आए हैं ताकि जो है कहीं ना कहीं से आपके एग्जाम में क्या है ये सारे क्वेश्चन जो है छप जाएँ और आप लोग जो है इस वर्ड को हम बार बार पढ़ा रहे हैं ताकि आप लोग को चीज़ें जो है अच्छे से रिकॉल होती रहे और याद होती रहे। हमने प्रीवियस में भी जो है इस टॉपिक पे बहुत सारी वीडियो जो है अपलोड करी हुई है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप वहाँ से भी जाके जो है देखिएगा। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, काजोल। काजोल का मतलब होता है चापलूसी करना, फुसलाना या फिर क्या करना, खुशामद करना, यानी किसी से क्या करना जो है चापलूसी करना है किसी से, या फिर क्या करना, फ्लैटर करना हम लोग जो है कह सकते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक वर्ब होता है। ये बहुत ही जो है इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो हम लोग को जो है ध्यान रखना है इसको भी।
तो हमारा एंटोनिम सिनोनिम देखते हैं क्या होता है। तो हमारा फ्लैटर हो जाएगा, कोक्स हो जाएगा, परस्यूट हो जाएगा। परस्यूट का मतलब क्या होता है, बहलाना फुसलाना, इसका जो है मतलब होता है। और हमारा टेम्प्ट हो जाएगा, इंटाइस हो जाएगा, ल्योर हो जाएगा, हमारा विडल हो जाएगा और हमारा जो है इनवेज इनवेजल हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, ब्लार्नी हो जाएगा, स्वीट टाक हो जाएगा, स्वीट टाक हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, सॉफ्ट सोप हो जाएगा, पे कोट टू हो जाएगा और हमारा फाउंड हो जाएगा, एल्योर। एल्योर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा कन्विंस हो जाएगा, हम लोग जैसे किसी को कन्विंस करते हैं, ये भी इसके इंपॉर्टेंट क्या होगा, सिनोनिम जो है होगा। यानी किसी को क्या करना, अपने पक्ष में लाना या फिर किसी को बहलाना फुसलाना या फिर किसी को मनाना हम लोग कह सकते हैं। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होंगे, सिनोनिम जो है होंगे। और इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, कंपेल हो जाएगा और हमारा फोर्स हो जाएगा, कंस्ट्रेट हो जाएगा, कंस्ट्रेन हो जाएगा और हमारा बुली हो जाएगा और हमारा प्रेशराइज्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, लैकोनिक। लैकोनिक का मतलब होता है संक्षिप्त या मितभाषी, जो कम बोलता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, लैकोनिक जो है कहते हैं, यानी कम बोलने वाला। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो हमारा एक क्या होता है, एडजेक्टिव जो है होता है। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हमारा ब्रीफ हो जाएगा, कंसाइज हो जाएगा, टर्स हो जाएगा और हमारा ससेंट हो जाएगा, सनसेंट हो जाएगा और हमारा शॉर्ट हो जाएगा, पिथी हो जाएगा, रेटिसेंट हो जाएगा, यानी जो शांत रहती है, कम बोलती है, वो क्या होगा, रेटिसेंट होगा। हम लोग क्या कह सकते हैं, कंपेंडियस कह सकते हैं। एक हमारा वर्ड होता है कंपेंडियम। कंपेंडियम का मतलब होता है संक्षेप में, तो उसी से हमारा क्या बनता है, कंपेंडियस। कंपेंडियस का मतलब क्या होता है, कम बोलने वाला यानी मितभाषी। और हम लोग टेसीटर्न कह सकते हैं। टेसीटर्न तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। और हमारा कम्पैक्ट हो जाएगा और हमारा साइलेंट हो जाएगा, रिजर्व्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा लॉन्ग विडेड हो जाएगा, वर्बोस। वर्बोस यानी जिसके पास बहुत से ज़्यादा वर्ब हो, यानी बहुत ही ज़्यादा बोलता हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, वर्बोस जो है कहते हैं। और हमारा वर्ड ही हो जाएगा, यानी जो बहुत ही ज़्यादा वर्ड का यूज़ करता हो वो क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा बोलता होगा। और मेरा लेंदी हो जाएगा, प्रोलिक्स हो जाएगा, गैरुलस हो जाएगा। गैरुलस का मतलब क्या होता है, बातूनी, यानी कि जो बहुत ही बोलता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, गैरुलस जो है कहते हैं। और हमारा क्या हो जाएगा, लुक्वेंशियस हो जाएगा। इसका भी मतलब क्या होता है, बातूनी होता है। टॉकटिव यानी जो बहुत ही ज़्यादा टॉक करता हो वो भी हमारा क्या हो जाएगा, टॉकटिव यानी बातूनी होगा। अनरिजर्व्ड, अनरिजर्व्ड मतलब होता है जो बहुत एक होता है रिजर्व्ड, रिजर्व्ड मतलब होता है जो संकोच करता हो बात करने में, यानी जो कम बोलता हो उसको हम लोग कहते हैं रिजर्व्ड। अनरिजर्व्ड जो है उसका अपोजिट होता है। इसका मतलब होता है जो बहुत ही बात करना चाहता हो यानी टॉकटिव हो उसको हम लोग कहते हैं अनरिजर्व्ड कहते हैं। और हमारा कम्युनिकेटिव, कम्युनिकेटिव तो जानते हैं, कम्युनिकेटिव मतलब होता है बहुत ही बातूनी।
तो ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, अले। अले का मतलब होता है किसी चीज़ को क्या करना, शांत करना या फिर जो है कम करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक क्या है, वर्ब जो है होता है। और इसका सिनोनिम्स क्या होता है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये भी जो है एग्जाम में अक्सर पूछता रहता है, तो हम लोग को एकदम ध्यान रखना है। इसका सिनोनिम्स हो जाएगा रिड्यूस हो जाएगा, डिमिनिश हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, लेसन हो जाएगा, अबेट हो जाएगा, अस्वेज हो जाएगा, एलिवेट हो जाएगा। क्या होगा, सूथ हो जाएगा, मिटिगेट हो जाएगा। मिटिगेट हम हमने क्या कहा था, बताया था कि ये क्या होता है, एक जो है ये मिटिगेट का मतलब होता है कम करना, यानी किसी चीज़ को कम करें और हमें जो है अच्छा लगे उसको हम लोग क्या कहते हैं, मिटिगेट कहते हैं। और मतलब मोलीफाई हो जाएगा, अपीस हो जाएगा, प्लेसिफाई हो जाएगा, काम हो जाएगा, वाइल्ड हो जाएगा, और हमने बताया था अस्वेज हो जाएगा, अबेट हो जाएगा। ये सब क्या होता है, इसका मतलब कम करना होता है। ट्रैंक्विलाइज हो जाएगा, ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा इंक्रीज हो जाएगा, एगमेंट हो जाएगा, इंटेंसिफाई हो जाएगा। इंटेंसिफाई मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को क्या करना, इंक्रीज करना या फिर किसी चीज़ को जो है बढ़ा देना। और हमारा क्या हो जाएगा, एग्रावेट हो जाएगा, एजिटेट हो जाएगा, इंसाइट हो जाएगा, एक्साइट हो जाएगा, स्टिर हो जाएगा, प्रोवोक हो जाएगा। प्रोवोक का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को जो है उत्साह देना। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम जो है बनेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, करेश। करेश का मतलब होता है किसी को क्या करना, प्यार से स्पर्श करना या फिर जो है बच्चे को दुलराना हम लोग जो है कह सकते हैं, इसका जो है मतलब होता है। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक जो है वर्ब होता है। इसका सिनोनिम्स क्या होता है, हमारा फॉन्डल होता है और हमारा एम्ब्रेस होता है, हग होता है, पेट होता है, कॉडल होता है, कॉसेट होता है, हमारा नज़ल होता है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, सिनोनिम्स होते हैं। इसका सिनोनिम जो है टच भी होता है, कडल होता है, ये सब जो है ये क्या होते हैं, ये भी जो है इसके सिनोनिम्स होते हैं। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, वैक्स हो जाएगा, टीज हो जाएगा, एनॉय हो जाएगा, हमारा परसिक्यूट हो जाएगा, हरास हो जाएगा, वरी हो जाएगा, एफ्लिक्ट हो जाएगा, मॉलेस्ट हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या होंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। हमारा इरिटेट भी हो सकता है और हमारा नेटल भी हो जाएगा। ये सब भी जो है क्या होंगे, इसके जो है एंटोनिम जो है बनेंगे। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है, एसर्बिक। एसर्बिक का मतलब होता है कटु या फिर जो है तीखा होता है, यानी जो कड़वा होता है, तीखा होता है, कटु होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एसर्बिक जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव है और इसका सिनोनिम्स हमारा क्या हो जाएगा, एसर्ब हो जाएगा और हमारा मॉर्डेंट हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, शोर हो जाएगा, एसिड हो जाएगा, एक्रिड हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, पेंजेंट जो है। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, सिनोनिम जो है बनेंगे। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, माइल्ड हो जाएगा, स्वीट हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा, सैग्री हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट क्या बनेंगे, एंटोनिम्स जो है बनेंगे। आज हमने जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स और एंटोनिम्स मोस्ट रिपीटेड थे वो सारे हमने जो है डिस्कस कर लिए। अब इस पे जो है जितने क्वेश्चंस बनेंगे वो सारे क्वेश्चंस का भी वीडियो जो है जल्दी ही हम लेकर आएंगे। तो अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर किया करिए। इससे जो है हमारा मनोबल और बढ़ता है और ऐसी वीडियो जो हम आपके लिए ले आ पाते हैं। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Thanks for watching this video.